मध्य प्रदेश उपचुनाव से पहले सचिन पायलट को मुख्यमंत्री बनाने की मांग हुई शुरू। अखिल गुर्जर महासभा ने क्या कुछ ग्वालियर प्रदेश में पोस्टर लगाए हैं। प्रदेश अध्यक्ष बनाकर दिन रात मेहनत करवाई, सरकार बनी तो मुख्यमंत्री वित्त गहलोत को बनाया, हक और अधिकार मांगा तो उप मुख्यमंत्री और प्रदेश अध्यक्ष का पद भी छीन लिया, नकारा निकम्मा भी कहा। स्वाभाविक गुर्जर का वोट चाहिए अब कांग्रेस को। जब तक सचिन पायलट को अपना पद नहीं मिलता तब तक गुर्जर समाज कांग्रेस का बहिष्कार करेगा। कांग्रेस शादी के लिए जवान लड़के दिखाती है और शादी बुढ़े से करवाती है। ये निवेदन किया है गुर्जर समाज के ही प्रमुख नेता देवेंद्र गुर्जर ने मध्य प्रदेश की जनता से। वही राजस्थान राजनीति के बाद मध्य प्रदेश की राजनीति में भी सचिन पायलट को लेकर बगावत शुरू हो गई है। गुर्जर महासभा ने ऐलान किया है कि सचिन पायलट का मध्य प्रदेश में जाने से पहले ही अगर rajasthan congress में राहुल गांधी बड़ी जिम्मेदारी लेते हैं तो हम कांग्रेस के साथ हैं, नहीं तो हम कांग्रेस के साथ नहीं रहेंगे। सचिन पायलट का जरूर समर्थन करेंगे। सचिन पायलट का वैसे ही स्वागत किया जाएगा जैसे कि पहले किया जाता था, लेकिन इस बार वोट कांग्रेस को नहीं बल्कि बीजेपी को ही दिया जाएगा, क्योंकि हर बार की तरह कांग्रेस शादी के लिए जवान लड़के दिखाती है और शादी बुड्ढों से करवाती है, लेकिन इस बार ऐसा देखने को नहीं मिलेगा। वहीं दूसरी तरफ बताया जा रहा है कि सचिन पायलट की आज राहुल गांधी से एक बेहतरीन मुलाकात हुई और इस मुलाकात के बाद कई बड़ा निर्णय भी निकल सकता है। दूसरी तरफ बताया जा रहा है कि मध्य प्रदेश के चुनावों की तारीखों का हाल फिलहाल ऐलान नहीं हुआ है। वहीं मध्य प्रदेश चुनाव से पहले ही सचिन पायलट को rajasthan congress में एक बड़ी जिम्मेदारी दे दी जाएगी। अब देखने वाली बात यह होगी कि आखिर सचिन पायलट को राजस्थान राजनीति में कौन सा बड़ा पद दिया जाता है या मुख्यमंत्री की कमान भी सौंपी जा सकती है। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो शेयर और अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। धन्यवाद।